सभी साथियों को जय हिंद। मैं आपका साथी Dr. Ashok sharma एक बार फिर से आप सब लोगों के साथ। कैसी चल रही भी आप सब लोगों की तैयारी? निश्चित रूप से आप बहुत अच्छी तैयारी कर रहे हैं और ये बात मेरी मान लीजिएगा कि आप सबकी तैयारी बहुत अच्छी है। किसी को किसी प्रकार से डरने की, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। एग्जाम नजदीक है, इसलिए बहुत ज्यादा पैनिक आने की, बहुत ज्यादा डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप बहुत अच्छा कर रहे हैं, अपने आप पे विश्वास रख के आगे बढ़िएगा। अब जो आपको करना चाहिए वो ये करना चाहिए कि एग्जाम लेवल के जो क्वेश्चंस हैं उनकी प्रैक्टिस करनी चाहिए। बिल्कुल उसी कड़ी में मैं आज आप लोगों के साथ Literary Terms, जो आपके सिलेबस में Literary Terms हैं उनकी प्रैक्टिस के साथ मैं आपके साथ हूं आज। आज हम जो भी क्वेश्चंस बन सकते हैं, जिस भी प्रकार के क्वेश्चंस बन सकते हैं, सभी क्वेश्चंस पे चर्चा करेंगे। समय खराब नहीं करेंगे, फटाफट किस पे आते हैं, क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, आप लोग इसका आंसर कीजिएगा। मैच the following. पहला है fable, F A B L E. कौन से टॉपिक से क्वेश्चन है पहले ये पता होना चाहिए आप लोगों को। ये जो क्वेश्चन है ये short story, S H O R T, short story जो आपके सिलेबस में है उस बिंदु से एक क्वेश्चन है। फेबल क्या होती है? शॉर्ट स्टोरी का ही एक प्रकार होता है, a story of animal characters. Fable में जो आपको ध्यान रखना है वो ये बात ध्यान रखनी है कि इसके जो कैरेक्टर्स होते हैं वो एनिमल्स होते हैं। मोरल लेसन इसमें भी होता है, मोरल लेसन पैरेबल में भी होता है, लेकिन पैरेबल में क्या अलग होता है इससे, वो ये होता है कि इसके जो कैरेक्टर्स होते हैं वो ह्यूमन बीइंग होते हैं। कौन होते हैं बेटा इसके? H U M A N. इसके जो कैरेक्टर होते हैं वो ह्यूमन बीइंग होते हैं। ये अंतर होता है किसमें, फेबल में और पैरेबल में। ठीक है, तीसरा देखिएगा जो इसमें दूसरा लिखा हुआ है अनेकडॉट। अनेकडॉट भी एक प्रकार की स्टोरी होती है, लेकिन ये किसी रियल इंसिडेंट, वास्तविक घटना पर आधारित स्टोरी होती है, किसी वास्तविक इंसान के जीवन की कोई घटना होती है। क्लियर हो गई बात ये। उसके बाद कहानी का एक प्रकार और है फेबलियो। ये जो कहानी होती है ये उस प्रकार के कैरेक्टर्स की होती है जो लो कैरेक्टर माने जाते हैं, जो अश्लील हरकतें करने वाले माने जाते हैं। तो इस प्रकार से हमने स्टोरी के चार टाइप्स को पढ़ने की कोशिश की और ये चारों बिल्कुल सही मैच हैं, इसलिए इसको क्या कहेंगे अपन, इसका आंसर जो होगा वो ए हो जाएगा, एक दो तीन चार, ए बी सी डी। देखिएगा एग्जाम में आवश्यक नहीं है इस प्रकार से क्वेश्चन पूछें, लेकिन हो सकता है फेबल पे क्वेश्चन पूछ लें, व्हाट इज अ फेबल, तो आप बताएंगे क्या होती है कि स्टोरी होती है। अनेक्डोट पे क्वेश्चन बोल लें, पैरेबल पे क्वेश्चन पूछ लें, किसी भी प्रकार से घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछें तो आप लोग बिल्कुल तैयार रहेंगे। इसलिए हमने कोशिश की है कि आपके कॉन्सेप्ट जो हैं वो आपके ठीक से क्लियर हो जाए। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, ये आपका दूसरा क्वेश्चन है, एक्ट इज, एक्ट क्या होता है? आप आंसर करें फटाफट। A major division in the action of a play, एक मेजर डिवीजन होता है किसमें? प्ले में। ये जो क्वेश्चन है आपका, ये आप ड्रामा कह सकते हैं, D R A M A, drama कह दो, या फिर प्ले वाले टॉपिक से है। ड्रामा के जो डिवीजन्स होते हैं, ड्रामा के जो मेजर डिवीजन्स होते हैं उनको क्या कहते हैं? एक्ट कहते हैं। और एक्ट जब आपस में उनको एक्ट को डिवाइड किया जाता है तो वो किसमें? सीन में डिवाइड किया, S C E N E, किसमें बेटा? सीन में। तो ये जो एक्ट और कौन है? सीन है, ये किसके डिवीजन है? ये ड्रामा के डिवीजन। समझ में आ गई बात आपके? तो ये इसका सही आंसर हो गया, आंसर ए। उसके बाद देखिएगा question number 3, mystery plays in English were based on. Drama पे पिछली बार भी क्वेश्चन आया था, इस बार भी क्वेश्चन आ सकता है। तो आप जब ड्रामा पढ़ रहे हो तो आपको ड्रामा का डेवलपमेंट जरूर पढ़ना चाहिए। क्या पढ़ना चाहिए? ड्रामा का डेवलपमेंट। तो हम ड्रामा की जो शुरुआत है, पिछली बार क्वेश्चन आया था कि जो मिडेवल एज में ड्रामा था वो कहां से प्रेरित था, किस प्रकार का ड्रामा था। तो ड्रामा की जो शुरुआत है वो रिलीजन से है, यानी इसका रिलीजियस ओरिजिन है। क्लियर हो गई बात? तो कहां से क्या ओरिजिन है देखते हैं। सबसे पहले जो आपको याद करना चाहिए वो करना चाहिए mystery play, M Y S T E R Y, कौन सा बेटा? मिस्ट्री प्ले, ठीक है। दूसरा जो आपको याद करना चाहिए वो करना चाहिए miracle play, M I R A C L E, miracle play. तीसरा जो आपको याद करना चाहिए वह morality, M O R A L I T Y, कौन सा अभी? मॉरलिटी प्ले करना चाहिए। और ये तीनों के तीनों जो हैं यहां से इसकी शुरुआत मानते हैं अपन मिस्ट्री प्ले। इसका संबंध किससे है? बिब्लिकल स्टोरीज से, B I B L I C, biblical stories है इसमें। किसका मंचन होता था? बिब्लिकल स्टोरीज का होता था, यानी इसका संबंध चर्च से है। इसके जो कैरेक्टर्स हैं वो चर्च से यानी बाइबल से लिए जाते थे। एक्टर्स होते थे वो भी चर्च के लोग होते थे। इसको कहां इनेक्ट किया जाता था? चर्च के अंदर किया जाता था। लिटरेजी, लिटर्जिकल भी होता था एक, इससे पहले का जो प्ले वो भी रिलीजियस होता था। तो ये इसका संबंध यहां से है। उसके बाद कौन सा आया? Miracle drama. कौन सा बेटा?
मिरेकल ड्रामा जो है इसका संबंध बिब्लिकल स्टोरीज की बजाय जो सेंट्स हैं, S A I N T S, saints और सेजेस, यानी साधु संत जो लोग हैं उनकी कहानी जो है उनके द्वारा परफॉर्म किए गए मिरेकल्स, मिरेकल्स का मतलब होता है चमत्कार, उनके द्वारा किए गए चमत्कार को इसमें रखा जाता था। कौन से प्ले में? मिरेकल प्ले में। उसके बाद जो आता है वो कौन सा है? मोरालिटी प्ले। मोरालिटी प्ले जो है वो ड्रामेटाइजेशन है। किसका ड्रामेटाइजेशन है? वो पर्सोनिफाइड एब्स्ट्रैक्शंस का है। P E R S O N I F I E D, personified abstractions, A B S T R A C T I N. समझेंगे थोड़ा। एब्स्ट्रैक्ट आइडिया जो होते हैं उनको पर्सोनिफाइड किया जाता था। जैसे सिन है तो उसमें कैरेक्टर कौन मिलेगा आपको? सिन यानी पाप मिल सकता है। Death, D E A T H, death, death character हो जाएगा। तो इनको पर्सोनिफाइड करके उसमें कैरेक्टर्स होते थे, ठीक है। तो ये जो होता था इसको एलेगोरिकल ड्रामा कहते थे। A double L E G O R I C L, कौन सा ये एलेगोरिकल ड्रामा होता था। तो इन तीन को आपको जरूर याद रखना है। समझ में आ गई बात भाई आपके? तो ये आपको समझ में आ गया होगा। मिस्ट्री प्ले का संबंध किससे है? बिब्लिकल स्टोरीज से है। आगे बढ़ते हैं। The soul of tragedy is, Aristotle ने अपनी बुक पोएटिक्स में क्या बताया है? क्या वहां लिखा उन्होंने कि the soul of tragedy is plot. It means plot जो है वो ट्रेजेडी की आत्मा कहा हुआ है। तो ये क्या हो जाएगा आपका आंसर? प्लॉट हो जाएगा इसका। सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आप इसको ठीक से तैयार कर लेंगे। उसके बाद देखिएगा, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। Which of the following comprises some elements such as plot, plot, exposition, rising action, climax, falling action and resolution. पूछा ये है आपसे कि ये जो है ये इनमें से कौन से में होती है, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें हैं, ये ड्रामा के एलिमेंट्स हैं। इस प्रकार से हम कह सकते हैं ड्रामा की जब शुरुआत होती है तो उसको कहते हैं exposition, E X P O S I T I N. क्या कहते हैं बेटा? एक्सपोजिशन कहते हैं। समझ में आ गई। उसके बाद ये है इसका शुरुआत, बिगिनिंग। उसके बाद एक्शन आगे बढ़ती है तो उसको क्या कहते हैं? राइजिंग एक्शन। क्या कहते हैं इसको? राइजिंग एक्शन कहते हैं, ठीक है। फिर एक्शन कहां पहुंच जाती है? क्लाइमेक्स में पहुंच जाती है। तो यहां क्या होता है? क्लाइमेक्स।
फिर वापस से क्या आता है? Falling action, F A double L I N G, क्या आता है बेटा? फॉलिंग एक्शन आता है। और उसके बाद यहां जो अंत होता है उसको क्या कहते हैं? रिजोल्यूशन कहते हैं। तो पूछ सकते हैं ड्रामा की बिगनिंग और एंड क्या होते हैं, तो ये तो होता है एक्सपोजिशन और ये क्या होता है? Resolution, R A S O L U T I one. किसी भी प्रकार से आपसे क्वेश्चन पूछें तो आप ये कर देंगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। तो इनका संबंध किससे है? ड्रामा से है। आगे बढ़ते हैं भाई। Which play featuring a hero who must overcome evil? कौन सा प्ले है जिसमें एक हीरो होता है जिसको बुराई पर विजय होती है, वर एलेगोरिकल इन नेचर, और वे किसमें होते हैं? नेचर उनका जो होता है वो एलेगोरिकल होता है, यानी सिंबॉलिक होता है। तो आप समझ गए होंगे कि हम कौन से प्ले की बात कर रहे हैं। हम मोरालिटी प्ले की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? मोरालिटी प्ले की बात कर रहे हैं। यही जो प्ले है जो कैसा होता है? एलेगोरिकल होता है। इसी में पर्सोनिफाइड एब्स्ट्रैक्शंस होते हैं। ठीक है, समझ में आ गई बात ये। चलो आगे देखते हैं। A sonnet is a poem of lines. सीधे सीधे क्वेश्चन आप फटाफट आंसर करते चले जाइएगा। A standard sonnet is a poem of lines. तो एक स्टैंडर्ड सोनेट जो होती है उसमें चौदह लाइन होती है। आप कहेंगे सर बहुत आसान क्वेश्चन, ये तो हमें आता ही है, एग्जाम में पूछा हुआ है। बहुत सारे बच्चे एग्जाम में अतिरिक्त दिमाग काम में लेते हैं, उनका दिमाग वहां ज्यादा काम करने लग जाता है और ऐसी स्थिति में वो ये सोचेंगे यार स्टैंडर्ड है, इसका मतलब कोई अलग प्रकार होगा शायद ये, इसलिए वो इसका कुछ कम ज्यादा करने की कोशिश करते हैं। तो स्टैंडर्ड फॉर्म का मतलब जो स्टैंडर्ड उसका माप है वो कितना है? चौदह लाइन का होता है। दो आपको सोनेट और याद रखनी चाहिए। पहली कौन सी? आपका curtal sonnet, C U R T A I L, curtal sonnet आपको याद रखनी चाहिए। आप फटाफट लिख के बताइएगा कर्टल सोनेट में कितनी लाइंस होती हैं, एग्जाम में पूछा हुआ है। दूसरी बात, कर्टल सोनेट कौन यूज करता था? G M Hopkins, H O P K I N S, G M Hopkins. साढ़े दस लाइन इसमें होती थी। ठीक है, कई बार ऑप्शन में साढ़े दस लाइन नहीं लिखा होता है, ग्यारह लाइन लिखा होता है, तो कोई दिक्कत नहीं, आप वहां ऑप्शन क्या कर लेंगे, ग्यारह लाइन वाला सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है भाई। उसके बाद में कोडेट सोनेट होती है, C A U D I T, C O C A U D A T, caudate sonnet. क्या होती है कि कोडेट, कोड होता है कोडिक, ठीक है, जिसको पूंछ कहते हैं। तो कोडेट सोनेट भी क्या होती है, ये larger than L A R G, larger than standard sonnet होती है। स्टैंडर्ड सोनेट से क्या होती है, ये बड़ी होती है और इसमें कितनी लाइन होती है, इसमें 14 प्लस लाइन होती है, 14 से ज्यादा लाइन होती है। ठीक है, कोडेट सोनेट कहते हैं इसको। समझ में आ गई होगी बात ये भी। चलो अभी आगे देखते हैं अपन।
Next question, which is what is meant by catharsis? सातवां ही था ना इससे पहले, सातवां ही था, ठीक है। आठवां क्वेश्चन आगे, what is meant by catharsis? Catharsis से क्या मतलब है? देखो कैथार्सिस का मतलब भी, ये भी अरिस्टोटल ने अपनी पोएटिक्स में लिखा। पहली बात समझ लो कि कैथार्सिस का जो संबंध है वो ट्रेजेडी से है। T R A G E D Y, किससे है बेटा? ट्रेजेडी से है। ये भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कैथार्सिस का संबंध किससे है, तो कैथार्सिस का संबंध ट्रेजेडी से है। ट्रेजेडी का जो एम बताया जाता है, ट्रेजेडी का जो उद्देश्य बताया जाता है वो कैथार्सिस बताया जाता है। कई बार इस प्रकार से भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि what is the aim of tragedy, tragedy के लिखने का जो उद्देश्य होता है वो क्या होता है, तो वो भी क्या होता है? कैथार्सिस होता है। अब वास्तव में कैथार्सिस होता क्या है? कैथार्सिस ये होता है प्यूरिफिकेशन। कैथार्सिस का मतलब होता है P U R I F I C A T N. Purification का मतलब होता है किसी चीज को पवित्र करना। माना यह जाता है कि ट्रेजेडी इसलिए लिखी जाती है ताकि उसको पढ़ने और देखने वालों की जो भावनाएँ हैं, विशेष रूप से किसके, पीटी और फियर का जो उनके इमोशंस हैं वो प्यूरिफाई हो। समझ में आ गई बात? इसलिए क्या लिखी जाती है? ट्रेजेडी लिखी जाती है, और इसलिए इस टर्म को यूज किया जाता है कौन सी को? कैथार्सिस को। किसके रूप में? प्यूरिफिकेशन ऑफ इमोशंस। ये हो सकता है purification of the emotions of pity and fear, ये हो सकता है। प्यूरिफिकेशन के लिए एक शब्द और काम आता है परगेशन, तो ये भी क्या होता है? प्यूरिफिकेशन। समझ में आ गया कैथार्सिस क्या होता है? चलो आगे देखते हैं। A story that ends with a happy resolution, एक इस प्रकार की स्टोरी जिसका एंड जो होता है वो हैप्पी होता है, of conflicts faced by the main character और कैरेक्टर्स। ए ऑप्शन है ट्रेजेडी, बी ऑप्शन है फार्स, सी ऑप्शन है कॉमेडी और सी ऑप्शन है सटायर। जहाँ कहीं भी हैप्पी एंडिंग दिखे, हैप्पी रिजोल्यूशन दिखे, वो टाइप ऑफ ड्रामा क्या होता है? कॉमेडी होता है। क्या होता है बेटा? कॉमेडी होता है। आप लोगों ने यदि कॉमेडी को ठीक से पढ़ा है तो निश्चित रूप से आपको दो तीन एग्जाम्पल्स याद होने चाहिए। जिन जिन बच्चों के याद हैं वो कमेंट बॉक्स में लिखें कि सर हमने कॉमेडी के ये ये एग्जाम्पल्स हमने याद किए हैं। ठीक है, चलो आगे देखते हैं।
A type of comedy in which ridiculous, ridiculous का मतलब होता है मजाकिया, and often stereotyped characters are involved in silly, बिल्कुल बेहुदा, फार फेचेड सिचुएशंस, जिस प्रकार की सिचुएशंस वास्तविकता में होती ही नहीं है, ऐसी सिचुएशन दिखाई जाती हैं केवल और केवल किसके लिए? हंसाने के लिए, बिल्कुल मजाक के लिए। इनका एकमात्र उद्देश्य होता है ह्यूमर और कोई उद्देश्य नहीं होता है, वो होती है farce, F A R C, farce. ये जो कॉमेडी होती है उसका डिग्रेडेड फॉर्म होता है। कॉमेडी जो होती है उसी का एक बिगड़ा हुआ स्वरूप आप कह सकते हैं, क्या होता है? फार्स होता है। समझ में आ गई बात भाई? पैरेबल क्या होता है आप जानते हैं, एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिएगा। पैरेबल क्या होती है? वे स्टोरी, वे मॉरल स्टोरी जिनके कैरेक्टर्स ह्यूमन बीइंग होते हैं। फेबल क्या होती है? वे कहानियां जिनके कैरेक्टर्स एनिमल्स होते हैं। मोनेडी क्या होती है? एक प्रकार की एलेजी होती है। ये क्या होती है बेटा? एक प्रकार की एलेजी होती है जिसमें एक ही सिंगर होता है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। चलो भाई, A song of sorrow especially for the dead is called. देखिएगा, आपने एलेजी टॉपिक पढ़ा है, कोई न कोई डेफिनेशन आपने याद की है, लेकिन एग्जाम में अलग-अलग तरीके से अलग-अलग लैंग्वेज का यूज करते हुए क्वेश्चंस को पूछा गया है और यही मकसद होता है बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने का। अब इसको समझिएगा, अ सॉन्ग ऑफ सोरो, यहीं से आप समझ जाएगा सॉन्ग ऑफ सोरो क्या होता है, एलेजी होती है, किसके लिए? डेड के लिए। यहां से समझ जाएगा कि क्या है ये, ये एलेजी के बारे में पूछ रहा है। क्लियर होगी बात? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एलेजी हो जाएगा। ठीक है भाई, चलो आगे देखते हैं। Question number 12, the reversal of fortune is, the reversal of fortune of a tragic hero is called. देखिए ड्रामा पे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, स्पेशली ट्रेजेडी पे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। रिवर्सल का मतलब होता है किसी भी चीज का उल्टा हो जाना, यू टर्न हो जाना, किसका? फॉर्च्यून का। किसके फॉर्च्यून का? ट्रेजिक हीरो का। इसको क्या कहा जाता है? पहला ऑप्शन है हमारे पास कथारसिस। वापिस याद कर लो, कथारसिस क्या होता है, अभी थोड़ी देर पहले बताया। एक बार जितने भी बच्चे देख रहे हैं सबके सब बच्चे कथारसिस क्या होता है एक बार कमेंट बॉक्स में लिखें फटाफट, आपको याद है या नहीं है। कथारसिस अभी बताया थोड़ी देर पहले, प्यूरिफिकेशन ऑफ इमोशंस, पेरिपेटिया, ये होता है रिवर्सल ऑफ फॉर्च्यून। ये क्या होता है? रिवर्सल ऑफ फॉर्च्यून, भाग्य का बिल्कुल पलट जाना, बिल्कुल उल्टा हो जाना, किसका? ट्रेजिक हीरो का। वो स्थिति के लिए जो टर्म यूज की जाती है वो पेरिपेटिया कहला जाता है। समझ में आ गई बात? चलो आगे देखते हैं अपन।
Error of judgement in tragedy is known as, अच्छा क्वेश्चन है। एरर ऑफ जजमेंट, एरर का मतलब गलती होती है, जजमेंट का मतलब निर्णय होता है। In tragedy is known as, देखो ट्रेजेडी के जो हीरो होता है वो नोबल हीरो माना जाता है। शेक्सपियर ने जो ट्रेजेडी लिखी, जितने भी उनके हीरो हैं वास्तव में नोबल हैं, वास्तव में बहुत योग्य हैं, वास्तव में उनमें बहुत सारी क्वालिटीज हैं, लेकिन उनमें एक ऐसा डिफेक्ट होता है, एक ऐसी वीकनेस होती है, एक ऐसा फ्लो होता है, एक ऐसी कमजोरी होती है जो उनके ट्रेजिक एंड का कारण बनता है। जिस प्रकार से एक बहुत बड़ी जहाज है लेकिन इसमें एक सुराख रह जाता है, एक छेद रह जाता है और ये एकमात्र छेद पूरी जहाज को डुबो देता है, जबकि जहाज बहुत अच्छी है। बिल्कुल इसी तरीके से जो ट्रेजिक हीरो होते हैं वो बहुत ठीक होते हैं, लेकिन एक कमी जो होती है वो उनको डुबो देती है, और वो कमी क्या कह सकते हैं आप उसको कई नामों से जानते हैं, एरर ऑफ जजमेंट कहते हैं उसको, ठीक है। उसको ट्रेजिक फ्लॉ कहते हैं, T R A G I C, tragic flaw कहते हैं उसको। इस नाम से भी पूछ सकते हैं ट्रेजिक फ्लॉ। उसको इनहेरेंट डिफेक्ट कहते हैं। डिफेक्ट यानी क्या होती है, कमी होती है जो उनके कैरेक्टर्स में एक, एक कमी होती है, उस कमी को क्या कहते हैं, ट्रेजिक फ्लॉ कहते हैं, और उसी को क्या कहते हैं, हमासिया कहते हैं। समझ में आ गई। पेरिपेटिया क्या कहते हैं, रिवाइज कीजिएगा। ये क्या है, रिवर्सल ऑफ फॉर्च्यून है। ये क्या है, रिवर्सल ऑफ फॉर्च्यून है। कैटास्ट्रोफी, जब अंत होता है उसको कैटास्ट्रोफी कहते हैं। कथासिस आप सब जानते हैं, प्यूरिफिकेशन ऑफ इमोशंस होती है, ठीक है। What is caesura in poetry? Caesura क्या होता है पोइट्री में? देखिएगा पोइट्री की एक लाइन होती है, इसमें ये फुल स्टॉप होता है, यहां आके रुकना ही होता है, पॉज होता है, P A U S E. लेकिन कई बार क्या होता है, पोइट जो होता है वो फुल स्टॉप से पहले कोमा सेमीकोलन यूज करके एक पॉज देता है, यानी क्या करता है, थोड़ा सा ठहराव देता है, थोड़ा सा रोकता है। उस ठहराव को क्या कहते हैं, सिजुरा कहते हैं। समझ में आ गई भाई? तो इसका लाइन कंटेनिंग कंसोनेंस नहीं होता है, स्प्रंग रिदम नहीं होता है, a pause indicated by a comma. समझ में आ गई बात में? चलो आप लोग आंसर करते रहे फटाफट। Who first imported sonnet to England? Sonnet को सबसे पहले इंग्लैंड में कौन इंपोर्ट करके लाया? तो पहले कहां थी? इटली में थी, ठीक है। इटली से क्या करके लाए? इंपोर्ट करके लाए। बर्थ प्लेस ऑफ सोनेट पूछते हैं क्या है? इटली है। होता क्या है कि इटली दो आदमी जाते हैं, एक टॉमस वॉट और एक हेनरी हॉवर्ड। एक टेम ये टॉमस वॉट और एक Henry Howard, H E N R Y, Henry Howard, H A W A R D. इस हेनरी हॉवर्ड को अर्ल ऑफ सुरे भी कहते हैं, यानी वॉट एंड सुरे, ये दो आदमी गए वहां, कहां? इटली में, वहां सोनेट लिखी जा रही थी, तो इन्होंने वहां देखा और ये वहां से कहां लेके आ गए? इंग्लैंड लेके आ गए। तो समझ में आ गई बात। इसलिए फादर ऑफ इंग्लिश सोनेट भी कहा जाता है इसको। क्या कहा जाता है? फादर ऑफ इंग्लिश सोनेट भी कहा जाता है। किसको? सर टॉमस वॉट को कहा जाता है। समझ में आ गई बात ये। अब देखिएगा, आपको आंसर करने होते ऑप्शन के अकॉर्डिंग। कई बार ऑप्शन में क्या होता है, वॉट एंड सूरी दोनों लिखा होता है, यहां वॉट एंड सूरे भी लिखा होता है, ठीक है। तब आपका आंसर क्या होगा? वॉट एंड सूरी होगा। यदि एक ऑप्शन में सर टॉमस वॉट और दूसरे में सूरे हो, तब आप क्या करेंगे? सर टॉमस वॉट को ही करेंगे, क्योंकि ये हेनरी हॉवर्ड या फिर अर्ल ऑफ सुरे था, ये ब्लैंक वर्स वहां से लेके आए थे। समझ में आ गई बात ये? चलो भाई ठीक है, आगे अपन बढ़ते हैं। कथारसिस, ये तभी देखा था हमने। कथारसिस का संबंध किससे है? ट्रेजेडी से है। किससे बेटा? ट्रेजेडी से है। चलो आगे देखते हैं। Next question, comic relief. Actually ये भी ट्रेजेडी से रिलेटेड है। कॉमिक रिलीफ का मतलब क्या होता है? देखो ट्रेजेडी में जो माहौल होता है वो बहुत गंभीर होता है, सीरियस नेचर की होती है ट्रेजेडी, ठीक है। उस सीरियसनेस को कम करने के लिए बीच में कहीं कुछ ह्यूमरस डाला जाता है, कुछ ऐसा डाला जाता है जिससे जो सीरियसनेस है उसको थोड़ा सा क्या कर दिया जाए, कम कर दिया जाए, उसको क्या कहते हैं? कॉमिक रिलीफ कहते हैं। तो इंटरवेल इन द प्ले ये नहीं होता है, हिलेरियस कॉमेडी ये भी नहीं होता है, a short humorous episode interrupting a tragedy, ठीक है, एक शॉर्ट ह्यूमरस एपिसोड होता है किसके बीच में? ट्रेजेडी के बीच में। समझ में आ गई बेटा? कॉमिक रिलीफ, कॉमिक आप सब जान गए, ह्यूमर से रिलेटेड, रिलीफ आराम होता है, ठीक है। चलो भाई क्वेश्चन नंबर 18, पैरेबल इज ए, बहुत आसान क्वेश्चन है, फटाफट आंसर कर दीजिएगा। पोइम नहीं होती है, बुक नहीं होती है, अ ब्रीफ टेल, टेल यानी कहानी, इलस्ट्रेटिंग सम मोरल, कुछ नैतिक शिक्षा देते हुए, तो ये सी आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा, the miracle play principally deal with the miracles performed by, जो मिरेकल प्ले होते हैं वो किनके मिरेकल्स को बताते हैं? मिरेकल एंड चमत्कार होते हैं, तो ये किसके चमत्कार को बताते हैं? सेंट एंड सजेस बताया हुआ है, इसलिए बहुत ज्यादा इस पे अपन चर्चा नहीं करेंगे। कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन हो जाएं, ये मेरा प्रयास है।
The play और ड्रामा इज ऑर्गेनाइज्ड इन, ये वही है, प्ले और ड्रामा जो होता है वो किसमें ऑर्गेनाइज होता है? चैप्टर्स में, एक्ट्स एंड सीन्स में, एपिसोड्स में, पेजेस एंड नंबर्स में, तो किसमें होता है? एक्ट्स एंड सीन्स में। ठीक है भाई। Question number 21, a problem between characters and forces. Characters के बीच में जो प्रॉब्लम होती है उसको कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं। और इस कॉन्फ्लिक्ट की वजह से ही जो प्लॉट होता है वो आगे की तरफ खिसकता है, उसका डेवलपमेंट होता है, तो उसको क्या कहते हैं बेटा? कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं। The word sonnet, कौन सा वर्ड? सोनेट जो वर्ड है ये कहां से लिया हुआ है, ये पूछा हुआ है। The word sonnet has been derived from, ये जो सोनेट वाला शब्द है ये कहां से लिया हुआ है, ये पूछा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 22, ठीक है, तो ये लिया हुआ है इटालियन वर्ड सोनेटो। किससे लिया हुआ है? इटालियन वर्ड सोनेटो, और इसका मतलब होता है अ लिटिल सॉन्ग। मतलब क्या होता है इसका? A little song. 23, in poetry a sonnet has lines. Question पूछे हुए हैं, बहुत आसान क्वेश्चन पूछेंगे, आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है, बस एक बार प्रैक्टिस कर लें कि क्वेश्चन कैसे कैसे आ सकते हैं। 14 लाइन होती है, कोई दिक्कत नहीं है, कई बार पूछा हुआ है ये भी। A sonnet is written in, ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है। एक सोनेट किस प्रकार की मीटर में लिखी जाती है? आईएम्बिक पेंटामीटर। किसमें लिखी जाती है? Iambic pentameter. एक बात और सुन लो, जब भी आपसे कभी पूछा जाए कि ये पोइट्री किसमें लिखी हुई है, तो 90%, 80 टू 90% पोइट्री जो किसमें लिखी जाती है? आईएम्बिक पेंटामीटर में लिखी जाती है। पेंटा यानी 5 मीटर, 5 फीट होते हैं, एक फीट में 2 सिलेबल, इसका मतलब 10 सिलेबल होते हैं एक लाइन में। Iambic unstress followed by stress, unstress followed by stress. समझ में आ गई होगी बात ये? चलो ठीक है भाई, ये आपका आईएम्बिक पेंटामीटर हो गया। यदि आपको चीजें ठीक लग रही हो तो निश्चित रूप से एक बार अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा यदि आपने अभी तक नहीं की है। और यदि आपको चीजें ठीक लगें तो कमेंट बॉक्स में लिख के भी बताया करें कि सर हमें चीजें ठीक लगी, हमारे लिए उपयोगी हैं। तो निश्चित रूप से मुझे भी लगता है कि भाई बच्चों को जो हम दे रहे हैं वो उनके काम आ रहा है। कई बार ऐसा लगता है कि जो हम बच्चों को दे रहे हैं पता नहीं वो उनके काम का है या नहीं है। तो कल कोई एक बच्चा कमेंट करके कह रहा था, शायद आपने भी देखा होगा कमेंट बॉक्स में, कि सर आपके सब्सक्राइबर बहुत कम हैं, आप पढ़ाते ही बहुत अच्छा हैं, मेहनत बहुत अच्छी करते हैं, लेकिन फिर भी सब्सक्राइबर बहुत कम हैं, इसलिए आप जो सब्सक्राइबर हैं उनको हाइड कर दो कितने हैं। मैं हाइड वाइड नहीं करूंगा बेटा, जितने भी अपने हैं बहुत अच्छे हैं और कोई समस्या नहीं है। निश्चित रूप से आप और शेयर करेंगे तो और बढ़ जाएंगे, समय के साथ चीजें बढ़ती रहती हैं। अब मैं तो सब्सक्राइब कर नहीं सकता ना, ये तो आप लोगों का काम है, आप ही करेंगे, अपने दोस्तों से शेयर करेंगे। A sonnet In a sonnet each line has syllables. Her line में कितने सिलेबल होते हैं? अभी बताया थोड़ी देर पहले, हर लाइन में कितने? Pentameter, P E N T A, pentameter. क्या होता है बेटा? पेंटा, पेंटा यानी फाइव, मीटर यानी फीट, तो दो होते हैं उसमें, एक में दो सिलेबल होते हैं, तो कितने सिलेबल होते हैं? दस सिलेबल होते हैं। सिलेबल की बात आई तब कितने लिखना आपको? दस लिखना है। लाइन की बात आई तब कितना लिखना है? लाइन चौदह लाइन होते हैं। किसमें लिखी जाती है? आयम्बिक पेंटामीटर में। Who is considered the father of sonnet? Father of sonnet किसको कहा जाता है? ठीक है, तो इनमें जो ऑप्शन है उनमें किसको कहते हैं? पेट्रार्क को कहते हैं। डालेंटिनी भी हो सकता है यदि ऑप्शन में होता तो। इसकी चर्चा हमने पहले एक बार एक क्लास में की है आपको, तो आपको ध्यान होगा, नहीं है तो आप यहां जान लें कि यदि आपको डालेंटिनी ऑप्शन है तो क्या लिखेंगे आप, निश्चित वही लिखेंगे, अदरवाइज पेट्रार्क ऑप्शन है तो आप पेट्रार्क लिख देंगे। फादर ऑफ इंग्लिश सोनेट ये थोड़ी देर पहले ही बताया, सर टॉमस वॉट। आगे चलते हैं। The first eight line of Petrarchan sonnet are called. Petrarchan sonnet जो होती है उसके अलग-अलग नाम क्या हैं ये आपको पता होना चाहिए। पेट्रार्कन सोनेट को इटालियन सोनेट कहते हैं, मिल्टोनिक सोनेट कहते हैं, क्लासिक सोनेट कहते हैं। तो ये सोनेट के प्रकार हैं। पेट्रार्कन सोनेट के अलग-अलग नाम है ये। समझ में आ गई बात में? पूछा यह है कि पहली आठ लाइन जो है यानी इसमें आठ प्लस छह होती है। ये जो आठ लाइन होती है इनको क्या कहते हैं? ओ सी टी, ऑक्टेव कहते हैं, और इसको क्या कहते हैं? सेस्टेट कहते हैं। ठीक है, अगर आपसे ये पूछा जाए कि अंतिम छह लाइन को क्या कहते हैं तो आप ये कह देंगे, पहली आठ लाइन को कहते हैं तो ये कह देंगे। तो क्या है इसमें? ये आंसर हो जाएगा इसका। The rhyming scheme of octave is, octave की राइमिंग स्कीम क्या है? तो मैंने आपको पहले भी बताया है कि आप पे सोनेट की राइमिंग स्कीम शेक्सपियरियन सोनेट की और किसकी, मिल्टोनिक सोनेट और स्पेंसरियन सोनेट, इन तीनों की राइमिंग स्कीम ठीक तरीके से आप देख लीजिएगा। इसकी जो राइमिंग स्कीम होती है ऑक्टेव की वो क्या होती है? A B B A, A B B A, C D E, C D E. ये किसकी होती है? सेस्टेट की। सी डी सी भी हो सकती है, सी डी सी, ये दोनों हो सकती है। ठीक है, तो ये तो किसकी होगी? ऑक्टेव की, पहली आठ लाइन की, और ये किसकी होगी? अंतिम छह लाइन की। क्लियर अभी? चलो आगे देखते हैं। The last six line of Petrarchan sonnet are called, तो क्या कहते हैं उनको? सेस्टेट कहते हैं। चलो आगे चलते हैं। The rhyming scheme of Shakespearean sonnet is, Shakespearean sonnet की राइमिंग स्कीम क्या है? फटाफट आंसर कर दो, सबको पता होना चाहिए।
क्या है भाई? ए बी ए बी, देखो ये अल्टरनेट राइमिंग स्कीम भी कहते हैं इसको। क्या कहते हैं? Alternate rhyming scheme. Alternate का मतलब ए के बाद बी, फिर ए के बाद B, C D C D, alternate है ना। देखो ये अल्टरनेट राइमिंग स्कीम भी कहते हैं इसको। और ये जो लास्ट कपलेट होता है, ये क्वाट्रेन है तीन, और उसके बाद ये कपलेट होता है, ये राइमिंग कपलेट होता है। कपलेट की जो होती है राइमिंग स्कीम वो सेम होती है, ठीक है। आगे देखते हैं, हीरोइक कपलेट होता है। क्या होता है? Heroic couplet. Which of the following is not a type of sonnet? इनमें से सोनेट का कौन सा प्रकार नहीं है? इंग्लिश सोनेट है, इसका दूसरा नाम लिखेगा। इंग्लिश सोनेट का दूसरा नाम क्या है फटाफट लिख दो। उसके बाद में इटालियन सोनेट, इसके भी सभी नाम लिख दो। ड्रैकोनियन, ऐसी कोई सोनेट नहीं होती है। पेट्राकन सोनेट, ये इटालियन सोनेट का ही दूसरा नाम होता है, ठीक है। कर्टल सोनेट, कोडेट सोनेट, ये सब चीजें आप लोग याद रखेंगे। स्पेंसरियन सोनेट, स्पेंसरियन सोनेट का दूसरा क्या नाम है बताओ फटाफट। Spenserian sonnet, linked sonnet, L I N K, linked sonnet क्या कहलाती है? स्पेंसरियन सोनेट को कहते हैं। How many sonnets were written by William Shakespeare? William Shakespeare ने कितनी सोनेट लिखी? कितनी लिखी भी? 154 सोनेट्स लिखी। आपको यदि याद हो तो ठीक है, ये सोनेट कितनी सोनेट किसको एड्रेस की हुई, यानी विलियम शेक्सपियर ने जो सोनेट लिखी तो किस किस को एड्रेस करके लिखी, कितनी किसको एड्रेस की, यदि आपको याद है तो जरूर लिखें, ठीक है। डार्क लेडी और W H, mister W H and dark lady को एड्रेस करके लिखी हुई, यदि आपको याद है, मैंने कई बार आपको बताया है, तो जरूर बताइए कि डार्क लेडी को कितनी एड्रेस की हुई है और W H, mister W H को कितनी एड्रेस की हुई है, ठीक है। An Italian sonnet has, Italian sonnet में क्या होती है बताओ भी? एक ऑक्टेव होता है और एक क्या होता है, सेस्टेट होता है। ऑक्टेव कितनी लाइन का? 8 लाइन का, और सेस्टेट कितनी लाइन का? 6 लाइन का। तो ये 3 क्वाट्रेन्स एंड कपलेट ये किसमें होता है? 3 क्वाट्रेन्स एंड कपलेट ये शेक्सपियरियन सोनेट में होता है। 3 क्वाट्रेन एंड कपलेट स्पेंसरियन सोनेट में होता है, क्योंकि स्पेंसरियन सोनेट जो होती है वो शेक्सपियरियन सोनेट का ही एक प्रकार माना जाता है, बस उसमें यह होता है कि वो लिंक करती है, बस इतना ही अंतर है। तो ये भी समझ में आ गया होगा आपके। चलो आगे देखते हैं। देखो हम कुछ चीजें अब कम एक्सप्लेन कर रहे हैं, क्योंकि ये मान के कम एक्सप्लेन कर रहे हैं कि आपने चीजों को पढ़ लिया है, सिर्फ आप क्या कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, रिवीजन कर रहे हैं। और यदि इसने टॉपिक ठीक से नहीं पढ़ा है तो निश्चित रूप से टॉपिक पढ़ ले, क्योंकि बहुत चीजें ऐसी हैं जो आप लोगों को ठीक से तैयार करनी चाहिए। हमने कोशिश ये की है कि लगभग सभी चीजें इसकी आज की जो क्लास है इसमें आ जाए, लेकिन फिर भी टॉपिक आपको जरूर पढ़ना चाहिए।
Which of the following poets end his sonnet with a couplet? इनमें से कौन सा पोइट है जिसकी सोनेट जो है कपलेट से एंड होती है? कपलेट का मतलब क्या है अभी? लास्ट की दो लाइन, और लास्ट की दो लाइन किसमें होती है? शेक्सपियरियन सोनेट में, क्योंकि वहाँ क्या है, तीन क्वार्ट्रेन और एक कपलेट, तो निश्चित रूप से कौन आएगा? शेक्सपियर आंसर आ जाएगा। ये देखो वर्ड्सवर्थ, मिल्टन, पेट्रार्क, ये सब पेट्राकन सोनेट लिखते थे। मैच द फॉलोइंग, ये क्या है? ये सोनेट सीक्वेंस है। सोनेट सीक्वेंस क्या होती है? सोनेट्स का एक ग्रुप होता है, तो ये आपको याद कर लेनी चाहिए। सर फिलिप सिडनी की जो सोनेट सीक्वेंस है वो एस्ट्राफेल एंड स्टेला है। एडमंड स्पेंसर की जो सोनेट सीक्वेंस है वो अमृति है, और सैमुअल डेनियल की जो है वो डेलिया है। ये सही है इसका, तो ये आप पे देख लीजिएगा, एक बार याद कर लीजिएगा। यदि आपके नोट्स में नहीं है तो एक बार नोट कर लीजिएगा कहीं, क्योंकि देखो कुछ चीज ऐसी हो सकती है जो आपको नहीं मिले, बाकी तो लगभग वही चीजें हैं जो आपने याद कर रखी हैं, आपने पढ़ रखी हैं, बस रिवीजन कर रहे हो, प्रैक्टिस कर रहे हो। लेकिन हो सकता है कि एक दो तीन चार पाँच बातें नहीं मिल जाएँ, तो उनका क्या करोगे? जहाँ आपने लिख रखा है, जहाँ आपने नोट्स बना रखे हैं, बस उस नोट्स के ऊपर ही कहीं, उस टॉपिक के ऊपर कहीं उसको नोट कर दो, ताकि एग्जाम से पहले वाले दिन जब आप रिवीजन करो तो वो चीज आपके रिवाइज हो जाए। अदरवाइज यहाँ सुना और एग्जाम तक उसको भूल भी सकते हो, तो ये आप कर लेना। Question number 37, an elegy is a poem about death. निश्चित रूप से किसके बारे में होती है? डेथ के बारे में होती है। ऑल ऑफ these नहीं लिखना है इसमें। The tone of elegy is mournful. Elegy की जो टोन होती है वो कैसी होती है? लेमेंटिंग होती है, मॉर्नफुल होती है, कॉमेमोरेशन होता है उसमें। देखो lament, mournful, commemoration, remembrance, death, sorrow, ये चीजें जहाँ कहीं भी हो वो क्या होती है? एलेजी होती है। रिफ्लेक्टिव पोएम पूछा हुआ एग्जाम में क्वेश्चन। सोनेट, सॉरी एलेजी जो होती है वो कैसी होती है? Pensive, P E N S I, pensive भी कहते हैं इसको, पेंसिव कहते हैं, रिफ्लेक्टिव कहते हैं, R E F L E C T I V. ये भी क्या होती है? आपकी एलेजी होती है। दैट लेमेंट्स, देखो ये वर्ड आ गया ना, लेमेंट, लॉस, ये सब जहाँ कहीं भी मिल जाएँ वो सिर्फ और सिर्फ किसके लिए होते हैं? एलेजी के लिए होते हैं। Which of the following is true about elegy? इनमें से एलेजी के बारे में कौन सी बात सही है? एलेजी इज सैड पोएम, बिल्कुल ठीक है। रिटर्न इन टू कॉमेमोरेट, किसी की याद में, कॉमेमोरेट का मतलब क्या होता है? याद में लिखी जाती है किसी इंडिविजुअल की डेथ पे, ठीक है। The term comes from Greek elegia, यहाँ से लिया हुआ है, जिसका मतलब क्या होता है? लेमेंट होता है, यह भी ठीक बात है।
Typically one hears elegies at funerals, यानी दाह संस्कार वगैरह के समय होता है। And obituary is the prose equivalent, यानी ऑबिचुअरी जो लिखी जाती है वो, अ, जिस प्रकार से शोक संदेश जैसे नहीं होते क्या, प्रोज में जैसे शोक संदेश होते हैं वैसे ही ये होता है। तो ऑल ऑफ these, ये एलेजी के बारे में आपको कई बातें बताने के लिए इस प्रकार का क्वेश्चन बनाया हुआ है। मैच द फॉलोइंग, ये भी इंपॉर्टेंट है। एलेजी के प्रकार होते हैं, उनमें एक प्रकार होता है पेस्टोरल एलेजी। किस प्रकार की एलेजी बेटा? P A S T O R L, pastoral elegy. देखो पिछली बार तो बेटा जो भी क्वेश्चंस आए थे वो इन 50 क्वेश्चन में आ गए थे। पिछली बार रीट में जो भी क्वेश्चन आए वो इसमें आ गए थे। इस बार भी कोशिश ये कर रहे हैं कि इनमें से आ जाएं। पेस्टोरल एलेजी जो होती है उसके तीन एग्जाम्पल लिखे हुए हैं। कौन कौन से? सबसे पहले elegy written in country churchyard, ये किसकी लिखी हुई है? टॉमस ग्रे की। ठीक है, सीधा सीधा क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि elegy written in country churchyard किसने लिखी? टॉमस ग्रे ने। लिसिडास, बहुत शानदार पेस्टोरल एलेजी, कैसी है? बहुत शानदार पेस्टोरल एलेजी किसने लिखी? जॉन मिल्टन ने। किसके मरने पर लिखी? Edward King, E D W A R D, Edward King के मरने पर लिखी। कोई दिक्कत नहीं है। थेरेसिस मैथ्यू आर्नोल्ड ने लिखी। ठीक है, किसने? मैथ्यू आर्नल्ड ने, एक Arthur, A U R T H U R, Arthur के मरने पर, एच यू जी, ये पूरा नाम था इनका, A R T H U R, Arthur Hughes. Adonais किसने लिखी? पीबी शैली ने लिखी। किसके मरने पर लिखी? जॉन कीट्स के मरने पर लिखी। किसके मरने पर लिखी बेटा? जॉन कीट्स के मरने पर लिखी। तो ये याद रख लोगे। अगर आपसे ये याद नहीं रहते हैं तो कोई बात नहीं, किसके मरने पर क्या लिखे, आप कितना याद रख लो, इतना जरूर याद रख लो, कितना, कि कौन सी एलेजी किसने लिखी थी। तो एक बार फिर से देख लो, elegy written in country churchyard किसने? टॉमस ग्रे ने लिखी। उसके बाद में लिसिडास मिल्टन ने लिखी, थेरेसिस मैथ्यू आर्नोल्ड ने लिखी, और एडोनिस किसने लिखी? पीबी शैली ने लिखी। ठीक है, तो ये तीन तो बहुत ही फेमस पेस्टोरल एलेजी है। कौन कौन सी? ये तीन बहुत फेमस पेस्टोरल एलेजी है। उसके बाद देखिएगा, ये देखो, ये क्वेश्चन हमने दिया भी यहां। Pastoral elegy represents both a poet and one the mourner. Pastoral elegy कौन सी एलेजी होती है? वो एलेजी जिसमें पोइट खुद अपने आप को क्या मानता है? शेपर्ड मानता है, गडरिया मानता है। और जो मर गया, जिसके ऊपर मौन हो रहा है, जिसके ऊपर, अ, विलाप हो रहा है, जिसके मरने पर लिखी गई है, उसको भी क्या माना जाता है? गडरिया ही माना जाता है। वो पेस्टोरल एलेजी होती है। समझ में आ गया? पेस्टोरल का मतलब होता है रूरल। क्या होता है? Rural. Natural, N A T U R L, natural होता है इसका मतलब। समझ में आ गई होगी चीजें भी आपके। चलो आगे देखते हैं।
Which of the following is true about drama? Drama के बारे में कौन सी बात सही है? Drama is composition in verse और प्रोज, ठीक बात है। ड्रामा वर्स में भी हो सकता है यानी पोइट्री में भी, प्रोज में भी हो सकता है, रिप्रेजेंटिंग ए स्टोरी, जिसमें एक स्टोरी रिप्रेजेंट की जाती है, इन पेंटोमाइम और डायलॉग्स, किसमें? डायलॉग्स में होती है, ये ठीक बात है। It contains conflict of characters, ये भी होता है, कॉन्फ्लिक्ट होता है उसमें, हमने चर्चा की थी। The person who write drama is known as dramatist, उसको ड्रामेटिस्ट कहते हैं या प्ले राइट। स्पेलिंग देखना, एक बार रीट में पूछा हुआ है, P L A Y W R I G S T, playwright. Drama को लिखने वाले को क्या कहते हैं? प्ले राइट भी कहते हैं। तो ऑल ऑफ these इसके सही हो गए। उसके बाद देखिएगा, a drama lighter in tone having happy ending, वो क्या होता है? कॉमेडी होता है। कॉमेडी की टोन होती है वो लाइटर होती है, हैप्पी एंडिंग होती है। ट्रेजेडी जो होती है उसकी सैड एंडिंग होती है और उसका जो टोन होती है वो सीरियस होती है। उसके बाद देखिएगा नॉनसेंसिकल जेनरा, कैसा जेनरा? नॉनसेंसिकल, यानी बकवासबाजी होती है जिसमें ओवर एक्ट होती है, which often over acts और engage in slapstick humour. Slapstick humour होता है जो इस प्रकार के इशारे करके जो लगभग अश्लील होते हैं या फिर बॉडी को काम में लेते हुए जो ह्यूमर पैदा किया जाता है वो होता है ये। तो ये सब किसमें होता है? फार्स में होता है, ठीक है। एक मेलोड्रामा भी होता है। कॉमेडी का जो बिगड़ा हुआ रूप होता है वो फार्स होता है, और ट्रेजेडी का जो होता है वो क्या होता है? मेलोड्रामा होता है। तो क्वेश्चन आए तो देख लेना। Which of the following is an element of drama, इनमें से कौन सा ड्रामा का एलिमेंट है? तो ये सारे के सारे थीम, प्लॉट, कैरेक्टर्स, डायलॉग्स, ये सब के सब क्या हैं? ड्रामा के एलिमेंट्स हैं, ठीक है भाई। जो बच्चा ये चाहे कि भाई Literary Terms पे, फिगर्स ऑफ स्पीच पे, हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर पे मुझे बहुत अच्छी जानकारी चाहिए, बहुत शानदार प्रैक्टिस मुझे करनी है, तो एक बहुत अच्छी बुक है मेरी, और आप में से बहुत सारे बच्चों के पास होगी भी वो बुक। एक बार कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइए किन किन बच्चों ने वो बुक खरीद रखी है और उस बुक का नाम क्या है, आप लोग बताइएगा। मैं बता देता हूं, Venus handbook of English literature, Venus handbook of English literature, ये बुक है जिसमें बहुत शानदार प्रैक्टिस है, किसकी? Literary Terms की, फिगर्स ऑफ स्पीच की, हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर, फिर उसके बाद में आपके जो मोमेंट्स हैं उनकी बहुत शानदार प्रैक्टिस है। काफी अच्छी बुक है और आप सब लोगों ने इस बुक को बहुत सराहा है, आप लोगों को बहुत पसंद आई है, ये मेरे लिए खुशी की बात है।
Blank verse is blank verse is poetry written with. Blank verse किस प्रकार की पोएट्री होती है? ये पिछली बार रीट में पूछ लिया था क्वेश्चन। ब्लैंक वर्स और फ्री वर्स दो प्रकार की होती है। ब्लैंक वर्स में क्या होती है? रेगुलर मीटर होती है, लेकिन किसी प्रकार की राइम नहीं होती है, यानी उसमें जो राइमिंग स्कीम है वो नहीं होती है, लेकिन एक निश्चित मीटर में लिखी जाती है। कौन? ब्लैंक वर्स। ब्लैंक वर्स एक निश्चित मीटर में लिखी जाती है, लेकिन उसकी कोई राइमिंग स्कीम नहीं होती। फ्री वर्स में न राइमिंग स्कीम होती है न कोई मीटर होती है। तो इसका सही आंसर जो है वो क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा इसका। ठीक है, उसके बाद देखिएगा फेबल, पैरेबल, अनेकडॉट, ये सब क्या है? शॉर्ट स्टोरी के प्रकार है। क्या भी सारे के सारे ये शॉर्ट स्टोरी के प्रकार है। उसके बाद देखते हैं अपन question number 50, which of the following is strictly applicable to a short story. इनमें से कौन सा जो है वो स्ट्रिक्टली शॉर्ट स्टोरी के लिए है? मेट्रिकल पैटर्न, ये शॉर्ट स्टोरी में मेट्रिकल पैटर्न नहीं होता है। राइमिंग स्कीम स्टोरी में नहीं होती है। लव थीम जरूरी नहीं स्टोरी लव थीम पे लिखी जाए, लेकिन प्रोजिक लैंग्वेज प्रोज में लिखी जाती है स्टोरी, ये आवश्यक है। तो डी इसका सही आंसर हो जाएगा। Which of the following drama is not written to be staged? ऐसा कौन सा ड्रामा है जो स्टेज के नहीं लिखा जाता, सिर्फ पढ़ने के लिए लिखा जाता है? तो वो होता है क्लोजेट ड्रामा। कौन सा होता है? Closet drama. The originator of short story Edgar Allan Poe, American है, ये ओरिजिनेटर माने जाते हैं किसके? शॉर्ट स्टोरी के। तो इस प्रकार से हमने आज बावन, फिफ्टी टू क्वेश्चंस किए। निश्चित रूप से आपको बड़ी हेल्प मिलेगी इन क्वेश्चन से। Thank you, thank you very much.